हेलो इन्वेस्टर्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT के बाजार पर। अब पूरी डिटेल्स यहाँ पर swiggy ipo की आती हुई देखने को मिल गई है। जो पहले अटकलें थी दस हज़ार ग्यारह हज़ार करोड़ का होगा, बट अब एग्जैक्ट आंकड़े हमारे पास आ चुके हैं। ग्यारह हज़ार तीन सौ सत्ताईस करोड़ रुपए का दोस्तों ये swiggy ipo रहता हुआ देखने को मिलेगा। कितना पोर्शन रिटेलर्स के लिए, कितना पोर्शन क्यू आई बीज के लिए और कितना पोर्शन एच एन आई के लिए, एंड बाकी यहाँ पर क्या INVESTMENT रहता हुआ देखने को मिलेगा, क्या चौदह हज़ार आठ सौ बीस रुपये आपको इन्वेस्ट करने हैं और क्या ग्रे मार्केट प्रीमियम है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अक्टूबर यानी धनतेरस के दिन का। तो आप सभी को धनतेरस की भी हार्दिक शुभकामनाएं। स्टार्टिंग विद डिस्क्लेमर, ये वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए, अपना एडवाइजर की सलाह लेकर किसी आईपीओ के अंदर अप्लाई या अवॉइड करें। स्टार्टिंग विद दोस्तों swiggy ipo, तो आप सभी को पता ही है छः तारीख से आठ तारीख तक दोस्तों अपने को swiggy ipo बाजार में ओपन रहता हुआ देखने को मिलेगा। ये फुल एंड फाइनल है, कंपनी की तरफ से दोस्तों आर्टिकल आता हुआ देखने को मिल गया कि इतनी तारीख से इतनी तारीख तक आईपीओ ओपन रहेगा। यहाँ पर अगर आप इस इशू की बात करेंगे तो कुल मिला के ये इशू ग्यारह हज़ार तीन सौ सत्ताईस करोड़ रुपए का रहेगा, जहाँ पर फ्रेश इशू जो रहेगा वो चार हज़ार पाँच सौ करोड़ का रहेगा। तो डेफिनेटली फ्रेश इशू का पोर्शन है, बट मैक्सिमम पोर्शन यहाँ पर ओ एफ एस ही रहता हुआ देखने को मिलेगा, जो कि सिक्स एट टू एट करोड़ पर है। और जिस वैल्यूएशंस की यहाँ पर हम पहले बात कर रहे थे, कंपनी उस वैल्यूएशन से चीपर वैल्यूएशंस पर अपना आईपीओ लाती हुई देखने को मिली है। पहले जो मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात हो रही थी वो नाइन्टी फोर थाउजेंड करोड़ की होती हुई देखने को मिल रही थी, लेकिन अभी जिस मार्केट कैपिटलाइजेशन पर कंपनी अपना आईपीओ लाई है वो अराउंड यहाँ पर eighty seven thousand two hundred ninety eight crore पर है। तो ये डेफिनेटली दोस्तों एक काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है इस आईपीओ से रिलेटेड। बाकी यहाँ पर अगर इश्यू की बात करेंगे तो दस परसेंट हिस्सा रिटेलर्स के लिए, तो रिटेल पोर्शन अगर आप देखेंगे तो फिफ्टीन टाइम्स सिक्सटीन टाइम्स तक सब्सक्राइब हो सकता है अगर आप अगर अच्छी ग्रे मार्केट रही। बाकी अभी gmp पे भी दोस्तों थोड़ी आप कह सकते हैं गिरावट होती हुई देखने को मिली है, चालीस परसेंट से ग्रे मार्केट डेफिनेटली काफ़ी घटती हुई देखने को मिली है। बाकी एच एन आई में लगभग दोस्तों पंद्रह परसेंट का पोर्शन है और क्यू आई बीज में सेवेंटी फाइव परसेंट का पोर्शन यहाँ पर रहता हुआ देखने को मिलेगा। बाकी यहाँ पर आईपीओ की कुछ डिटेल्स की बात करें तो आठ को फ्राइडे, तो अलॉटमेंट यहाँ पर ग्यारह तारीख को आएगा, refunds आपके बारह तारीख को आएंगे और लिस्टिंग इसकी तेरह तारीख को होगी। तो तेरह तारीख को यानी मिड November में ये आईपीओ अपने को क्लोज होते हुए देखने को मिलेंगे। बाकी यहाँ पर अगर आप बात करेंगे कंपनी की फाइनेंशियल शीट्स की तो three, uh, eleven thousand six hundred thirty four crore का कंपनी का रेवेन्यू है, उसके सामने ढाई हज़ार, ढाई, almost two three five zero crore का कंपनी का आप कह सकते हैं लॉस है। यहाँ पर आप देखेंगे तो चार हज़ार करोड़ से घटकर डेफिनेटली आप कह सकते हैं दो सौ, दो हज़ार तीन सौ पचास करोड़ पर लॉस जरूर आया, बट अभी भी कंपनी लॉस में, ये कंसर्निंग बात है। बाकी बोरोइंग्स कंपनी की काफ़ी कम है, जो कि डेफिनेटली बोरोइंग्स कम होगी एंड फ्रेश इशू रहेगा तो फंडिंग और बढ़ेगी और इससे क्या होगा, कंपनी का जो लॉस है वो और कम होता हुआ देखने को मिलेगा। और हमने जर्नी देखी है जोमैटो की, जहाँ पर पहले जब साठ रुपये पर के भाव पर शेयर ट्रेड कर रहा था तब कंपनी लॉस में थी, और जैसे ही कंपनी प्रॉफिट में टर्न हुई वैसे आप देख सकते हैं जो वैल्यू अनलॉकिंग हुई है साठ का वो तीन सौ हो गया, शेयर फाइव टाइम्स के मल्टी बैगर रिटर्न्स कमा कर दिए। तो वैसा ही कुछ अपन इसमें भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं स्विगी के अंदर भी। बाकी यहाँ पर आप आर ओ एन डब्ल्यू और पीबी बाई बी रेशियो देखेंगे तो नेगेटिव में रहता हुआ देखने को मिल रहा है। कंपनी की ईपीएस नेगेटिव में और पीई रेशियो भी नेगेटिव में। तो ये अभी लॉस मेकिंग कंपनी है, लेकिन यहाँ पर अगर आप बेट कर रहे हैं तो डेफिनेटली दोस्तों अपन लंबे अवधि का आप एक टाइम फ्रेम ले रहे हैं और जिस हिसाब से क्विक कॉमर्स डिलीवरी प्लेटफॉर्म्स का बिजनेस ग्रो कर रहा है इंडिया के अंदर, वो डेफिनेटली काबिल तारीफ है। लगभग हर सिटीज़ में छोटी हो या बड़ी, यहाँ पर स्विगी जोमेटो आपको चलता हुआ देखने को मिल रहा है। बाकी यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट बात है वैल्यूएशंस की यहाँ पर जो बात करी गई है, अगर प्राइस टू सेल्स के हिसाब से देखेंगे तो स्विगी का वैल्यूएशन काफ़ी चीपर साइड पर है, बट कंसर्न हमेशा यहाँ पर जो है प्रॉफिटेबिलिटी का रहता हुआ देखने को मिलेगा। प्रॉफिट जर्नी आप कह सकते हैं स्विगी को बहुत जल्द शुरू करनी होगी। बाकी हमने पहले भी बात करी है 94,000 की मार्केट कैपिटलाइजेशन पर 12,000 करोड़ के सेल्स थे, लेकिन अब तो और आप कह सकते हैं मार्केट कैपिटलाइजेशन यहाँ पर 87,000 करोड़ की है। तो ये कह सकते हैं चीपर साइड पर आईपीओ आता हुआ देखने को मिला है। बाकी यहाँ पर अगर आप बात करेंगे INVESTMENT का तो यहाँ पर मिनिमम INVESTMENT 390 इंटू थर्टी एट यानी चौदह हज़ार आठ सौ बीस रुपये का आपका मिनिमम INVESTMENT होगा। औपचारिकता यहाँ पर आपको कह सकते हैं एक से दो दिन में आती हुई देखने को मिल जाएगी, कितने करोड़ का एग्जैक्ट ये, कितने रुपए का एग्जैक्ट ये इशू रहता हुआ देखने को मिलेगा। बाकी यहाँ पर ग्रे मार्केट ऑलमोस्ट 12.82% चल रही है, इस हिसाब से अगर आप देखेंगे तो दो हज़ार रुपये के आसपास का मुनाफा यहाँ पर बैठता हुआ देखने को मिल रहा है और मुनाफा आई थिंक सो बढ़ता घटता जरूर रहता हुआ देखने को मिलेगा। बट ओवरऑल अगर मार्केट की कंडीशन यहाँ पे अच्छी होती है, 25,000 तक भी अगर निफ्टी पहुंचता है तो इस आईपीओ को काफ़ी अच्छा बेनिफिट मिलेगा और ठीक ठाक लिस्टिंग गेन्स यहाँ पर मिलते हुए देखने को मिल जाएंगे। तो होप सो आपको वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you friend this video.